देशवासियों, आज राज्यपाल जी का अभिभाषण है, बजट सत्र की शुरुआत है। मैं राज्यपाल जी का अभिभाषण का विरोध करता हूं और इसके बहिष्कार की घोषणा करता हूं।
कि हमें इस सदन की गरिमा की जिम्मेदारी हम सबकी है। ये परंपरा रही है, विधानसभा हो या लोकसभा हो या जो भी सदन हो देश का, ये परंपरा हमें बनाए रखनी चाहिए और इसे मजबूती देनी चाहिए। हम सब इसमें भागीदार हैं। मैं तय कहना चाहता हूं कि ये हमारी पार्टी का फैसला नहीं और ऐसी ट्वीट तो मुझे अभी घंटे भर पहले इसकी जानकारी मिली, पर ऐसे ट्वीट से मैं भी सहमत नहीं जिससे सदन की गरिमा प्रभावित हो। ये हमारी पार्टी का फैसला नहीं था, ना अब था ना आगे भी।
तो मैं नेता प्रतिपक्ष श्रीमान कमलनाथ जी ने इस बड़े मन से एक गलत परंपरा का विरोध करते हुए सहमति जताई है। मैं उनको हृदय से धन्यवाद देता हूं। पक्षों विपक्षों संसदीय परंपराओं का पालन करना हमारा धर्म है और मध्य प्रदेश की गौरवशाली परंपरा रही है, इसको उन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया है।
नमस्कार। तो आप देख चुके हैं कि किस तरह से जीतू पटवारी, जो कि मध्य प्रदेश विधानसभा के कांग्रेस के विधायक हैं, और उन्होंने किस तरह से राज्यपाल के अभिभाषण के बहिष्कार को लेकर ट्वीट किया, जिसके बाद वो अपनी ही पार्टी में घिर गए और उन्हीं के ही पार्टी के वरिष्ठ नेता, नेता प्रतिपक्ष, कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने विधानसभा में ही उनके इस स्टैंड की जमकर मजम्मत कर दी, या यूं कहें पूरी तरह से तार-तार कर दिया। सिर्फ कमलनाथ ही नहीं, जब यह सवाल दिग्विजय सिंह से भी पूछा गया तो उन्होंने भी कमलनाथ के सुर में सुर मिलाए। ये माना जाता रहा है कि दिग्विजय सिंह के गुट के हैं जीतू पटवारी, लेकिन यहां उन्हें भी शरण नहीं मिली। तो क्या समझा जाए, जीतू पटवारी को इस तरह से विधानसभा में अकेला होना एक सामान्य घटना है या फिर कांग्रेस के भीतर कुछ और खींचतान चल रही है? यह सवाल इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इससे पहले जो युवा चेहरे हैं उन्हें ठीक से तवज्जो नहीं मिल रही है। इसको लेकर कांग्रेस पार्टी के भीतर यदा कदा आवाज उठती रही है। तो क्या समझा जाए कि अब टकराहट पूरी तरह से चरम पर आ गई है? या एक बात और गौर करने लायक है कि इस दौरान पक्ष और विपक्ष के बीच में काफी मेलजोल भी देखने को मिला। जब कमलनाथ जी ने जीतू पटवारी को पूरी तरह से यहां पर कहा कि उनका ये विचार कांग्रेस पार्टी का विचार नहीं है, उनका भी विचार नहीं है, तो उनके इस स्टैंड की प्रशंसा मध्य प्रदेश विधानसभा में स्वयं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी की, गृह मंत्री और संसदीय कार्य मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी उनका पक्ष लिया। तो ये तमाम समीकरण क्या कुछ कह रहे हैं और किस बड़े घटनाक्रम की ओर इशारा कर रहे हैं, इसे जानने के लिए हमने बेहद ही खास मेहमान इस समय स्टूडियो में आमंत्रित किए हैं। मैं उनका परिचय आपसे करा देता हूं। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक श्री सुरेश शर्मा जी मौजूद हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और अपनी तेज तरह टिप्पणी टिप्पणियों के लिए जानते जाने जाते हैं श्री प्रवाल सक्सेना जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है प्रवाल जी।
नमस्कार।
सुरेश सर, आपकी पहली प्रतिक्रिया इस पूरी घटनाक्रम पर।
देखिए आशुतोष जी, सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि जो जीतू पटवारी जी हैं, उनका जो काम करने का तरीका है वही कंट्रोवर्शियल है। वो अपने विधानसभा क्षेत्र में ही कहते हैं पार्टी गई तेल लेने, आप तो मुझे जिता दीजिए। और आज जब ये पार्टी लाइन से बाहर निकल करके और एक प्रकार की घोषणा करते हैं, इससे भी यही संदेश जाता है कि उनका जो उतावलापन है राजनीति में, कुछ जल्दी पा लेने की इच्छा है या बिना रणनीति के किसी के बहकाव में आकर की जाने वाली गतिविधियां जो हैं वो हमेशा जीतू पटवारी के लिए घातक होती हैं। आज भी मुझे यही दिखाई दे रहा है इस सारे मामले में। मैं इन बातों पर नहीं जाऊंगा कि अभिभाषण उनके को कैसे मिल गया और क्या हो गया, ये एक अलग बात है कि मोटे तौर पर ये मालूम ही चलता है कि सरकार ने अभी तक जो किया है वही अभिभाषण में कहा जाता है, इसलिए उनने एक योजना बनाई होगी। एक पक्ष तो ये मेरे दिमाग में आता। दूसरी बात मेरे दिमाग में ये आती है कि जीतू पटवारी जो हैं वो पार्टी के मीडिया विभाग के प्रमुख हैं और उनके द्वारा कही जाने वाली बात यदि पार्टी लाइन नहीं है तो पार्टी के मुखिया के द्वारा, यानी जो प्रदेश का अध्यक्ष भी है और सदन में नेता प्रतिपक्ष भी है, उस व्यक्ति के द्वारा ये कहना कि ये पार्टी लाइन है नहीं है, तब ये स्पष्ट करना पड़ेगा कि आखिर पार्टी लाइन किसके कहने पर पार्टी लाइन मानी जाएगी। जब आपका प्रमुख प्रवक्ता है, मीडिया विभाग का इंचार्ज है, शोभा ओझा जी की जगह जो व्यक्ति आया है, वो व्यक्ति यदि मान लो आपकी बात कह रहा है और वो पार्टी लाइन नहीं है तो फिर पार्टी लाइन किसकी है?
और हर बार हर बार इस सत्यता पे फिर प्रश्न चिन्ह भी लगेंगे सर, जब भी, भी जीतू पटवारी को बयान देंगे,
इसका
प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से ये सारी बातें आएंगी। तब मैं ये कह रहा हूं कि क्या हम इस बात में ये नहीं देख रहे जो मैं देख रहा हूं, क्या आप लोग भी यही देख रहे हैं कि राहुल भैया, अजय सिंह राहुल भैया जो नेता प्रतिपक्ष रहे हैं और तेज तर्रार विंध्य क्षेत्र के नेता माने जाते हैं, सुभाष यादव जी के पुत्र अरुण यादव जी जो राहुल गांधी की कोर समिति के सदस्य हुआ करते थे वो, और उसके बाद अब जीतू पटवारी, क्या कमलनाथ इन सब नेताओं को नेस्तनाबूद करने का मन बना चुके हैं और अपने व्यवसायिक हितों के, जो मैं मोटे तौर पर एक बात संकेत के रूप में सबको बताता रहता हूं, बताना चाहिए कि कमलनाथ कांग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं या मुख्यमंत्री जी के साथ अपने व्यवसायिक हितों के लिए संपर्क संबंध बनाने की, क्योंकि आपने भी ये अपनी अपनी टिप्पणी में कहा है कि कमलनाथ जी यानी विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच में एक समन्वय अजीब किस्म का देखा। तो क्या ये व्यवसायिक हितों के लिए समन्वय है? ये पार्टी हितों को त्याग करके और व्यवसायिक हितों के लिए है? और क्या अपने युवा नेता को इस तरीके से अलग थलग पटक देना या कर देना कोई बहुत बड़ी आहट है आने वाले समय की कि राजनीतिक गुटबाजी जो कांग्रेस पार्टी में हुआ करती थी, क्या उस गलाकाट स्थिति पहुंच गई है? क्या कमलनाथ और दिग्विजय सिंह का जो द्वंद्व है वो उसकी गाज जो है वो जीतू पटवारी पर गिर गई? इन सारी चीज़ों पर हमें ध्यान देते हुए ये कहना पड़ेगा जो मैं कह रहा हूँ, ये कहना पड़ेगा कि जीतू पटवारी ने राजनीतिक जीवन की अनेकों गलतियां की हैं, उनमें एक गलती आज हुई है उनसे। उन्हें इतना उतावलापन बिल्कुल नहीं दिखाना चाहिए। और मुझे ये लगता है कि विधानसभा में जो उनका एक प्रकार का परफॉर्मेंस रहता है, वो सटीक बातें करते हैं, वो सत्ता पक्ष को घेरने की कोशिश करते हैं, वो आसंदी को आक्षेपित करके अपनी बात कहलवाने मनवाने की स्थिति में खड़े होने वाले जीतू पटवारी पहले ही दिन जिस प्रकार से गिरे हैं, इससे मुझे ये लगता है कि ये उनके खिलाफ बहुत बड़ी षड्यंत्र है और वो षड्यंत्र में जाके खुद गिरे हैं।
मैं प्रवाल जी के पास जाऊं उससे पहले सुरेश सर, मैं एक और सवाल और आपसे लेना चाहूँगा। गलत ज़्यादा बड़ा, बड़ा गलत क्या रहा जीतू पटवारी जी का इस तरह से ट्वीट करके आ, ये बयान जारी करना कि अभिभाषण को बहिष्कार किया जाना चाहिए, या कमलनाथ जी जो सदन में मौजूद थे वो उनका बचाव कर सकते थे कि नहीं इन शब्दों के माध्यम से इस तरह से पूरी तरह से कह देना कि हम पूरी तरह असहमत हैं, ये ना पार्टी की लाइन है ना मेरी लाइन है, ये कहना ज़्यादा बड़ा गलत क्या रहा कांग्रेस पार्टी के लिए?
तीस बरस की पत्रकारिता में ऐसा नेता प्रतिपक्ष मैंने कोई नहीं देखा जो अपने विधायक के बचाव की बजाय सत्ता पक्ष की भाषा बोल रहा हो। मैंने कभी नहीं देखा कि यदि विपक्ष का विधायक गलती कर देता है तो विपक्ष का नेता उसे ढांकने की कोशिश करता है, उसके लिए सॉरी बोल करके समाप्त करने की कोशिश करता है, लेकिन विधायक को नीचा नहीं। पहली बार मैंने ऐसा देखा है कि नेता प्रतिपक्ष अपने ही विधायक को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जो राजनीति में कहीं भी कहीं भी, भी देखने को नहीं मिलता। इसलिए ये कांग्रेस पार्टी के लिए जीतू पटवारी ने जो गलती प्रारंभ की थी उससे बड़ी गलती कमलनाथ ने की है।
प्रवाल जी, बड़ी बात यहाँ पर सुरेश जी ने कही है, लेकिन ये एक महत्वपूर्ण पहलू है कि कांग्रेस पार्टी में लगातार बात उठ रही है कि साहब जो दो बुजुर्ग नेता हैं कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह जी, वो पूरी की पूरी मध्य प्रदेश कांग्रेस को हाईजैक कर चुके हैं और इस पूरी जो घटनाक्रम में या कहा जाए इन समीकरणों में युवा चेहरों के लिए कोई जगह बाकी नहीं बची है। चाहे हम बात करें अरुण यादव जी की, चाहे हम बात करें उमंग सिंघार जी की, चाहे हम बात करें अजय सिंह राहुल भैया जी की, तो तमाम ऐसे वो चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं अब दिखाई नहीं दे रहे हैं और गुटबाजी चरम पर है। तो क्या ये समझा जाए कि इस घटनाक्रम को भी उसी चश्मे से देखा जा सकता है कि साहब देखिए दो बुजुर्ग नेता हैं, उन्होंने एक उभरते हुए तेज तर्रार युवा नेता की गलती को बचाने के बजाय उसको एक्सपोज कर दिया और इस तरह एक्सपोज कर दिया कि उनको राजनीतिक इमेच्योर, अपरिपक्व यहाँ पे पूरी तरह से साबित कर दिया है।
आशुतोष जी, अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि जिस तरह से आप केंद्रीय मंत्री हुए हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी जिस तरह से कांग्रेस में उभरे थे और पूरा फोकस उनके इर्द गिर्द था, उनको किस तरह से वहाँ जो घटनाक्रम हुआ, उनको किस तरह से पलायन करना पड़ा और एक युवा चेहरे की एक प्रकार से कांग्रेस में जो है वो हम कह सकते हैं तिलांजलि हुई। उसके बाद फिर अब सवाल ये आया कि अरुण यादव या अभी वर्तमान में जीतू पटवारी, उमंग सिंघार, ये तो इन आपने बिल्कुल सही कहा, बुजुर्ग नेतृत्व तो अभी जो है वो अपनी सत्ता की बागडोर जो है किसी दूसरे को देने को तैयार नहीं है। यही वजह है कि मुख्यमंत्री भी रहते हैं और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भी रहते हैं कमलनाथ जी, नेता प्रतिपक्ष भी हैं। ऐसा मध्य प्रदेश के संसदीय इतिहास में मैं समझता हूँ कभी पहले नहीं हुआ है। और आज का घटनाक्रम तो वाकई में एक प्रकार से जीतू पटवारी के अंदर जो भाई साहब ने कहा शर्मा जी ने कि आगे जो बहुत जल्दी पाने की जो इच्छा है वो छक्का मारने वाले थे, वो हिट विकेट हो गए। इस हम अगर खेल की भाषा में बात करें, आज उनके संग जो हुआ उसकी उनको भी शायद कल्पना नहीं होगी कि एक विधायक भी, एक आध विधायक जरूर उनके संग जो सुर में सुर मिलाता है वो भी उनके संग आज खड़ा नहीं हुआ है। इस तरह से जो बोलते हैं घेर के किसी को मारा जाता है, उन्होंने आज देख लिया। उनने बता दिया कि अनुभव अनुभव होता है, युवा भले कितना ही तेज तर्राट हो, ये भारतीय जनता पार्टी नहीं है जो यहाँ सामूहिक निर्णय होते हैं। यहाँ पर तो दो तीन लोग कोर कमेटी की भी नहीं होती और निर्णय हो जाते हैं। तो आपने देखा कि ये जो आज निर्णय हुआ है ये जीतू पटवारी के भविष्य के लिए भी बहुत खतरनाक संकेत है। जिस तरह से वो उनका कद बढ़ रहा था, जिस तरह से उनको कार्यकारी एक बार अध्यक्ष बनाया गया, फिर मीडिया का भी प्रभार दिया गया, अच्छा मंत्री बनाया गया था और सदन में वो कमलनाथ जी का सेकंड नंबर पे आना चाह रहे थे, उस पर भी कहीं ना कहीं ग्रहण लगा है।
सुरेश जी, बड़ी बात यहाँ प्रवाल जी भी कह रहे हैं कि राजनीतिक करियर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा संकट यहाँ पे खड़ा हो गया जीतू पटवारी जी के लिए, क्योंकि जब पार्टी के दो बड़े दिग्गज, अच्छा इसमें ये महत्वपूर्ण बात ये भी पिछले लंबे समय से सुरेश आपसे समझना चाहेंगे कि कांग्रेस पार्टी का आला कमान कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। इतनी सब तमाम घटनाक्रम चल रही है, उसके बीच में कहीं पे भी एक कहा जा सकता है आला कमान का जो डंडा होता है वो कहीं दिखाई नहीं देता है। क्या यही वजह है कि इस तरह की अवस्थाएँ जो है कांग्रेस पार्टी में बहुत खुलकर सामने आ रही है?
देखिए, हम सब लोग बार बार इस बात की चर्चा करते रहते हैं और हम सब लोगों ने बार बार इस बात को लिखा भी है और चैनलों पे हम लोग बात करते समय बोलते भी हैं कि कांग्रेस का जो हाई कमान है वो दंडविहीन तो है ही, पर नख और दंत दोनों भी नहीं है, इसलिए उससे कोई नहीं डरता। और डरने की स्थिति इसलिए है कि उनको अभी उस नेतृत्व में बचपना है। सोनिया गांधी जी जब तक नेतृत्व करती थी तब तक वो ऐसा लगता था कि वो गांधी परिवार की वारिस के रूप में सर पर डंडा लेके खड़ी हैं, तो लोग दहशत भी खाते थे और वो एक्शन भी लेती थी। अब मुझे नहीं मालूम कि राजनीति में लोगों ने पप्पू कहना क्यों शुरू किया और व्यवहार से उसे जस्टिफाई करने की क्यों कोशिश की जा रही है, ये पार्टी का इंटरनल मामला वो तय करे, लेकिन जो संदेश जा रहा है वो यही जा रहा है जो आपने सवाल उठाया है। मैं फिर एक टिप्पणी मध्य प्रदेश को लेकर करना चाहता हूँ कि मुझे ये अनुभव हो रहा है, मैं ये देख पा रहा हूँ, मैं समझता हूँ मेरे अलावा अन्य पत्रकार भी जो थोड़ा सा भी इस रूप में लाने की कोशिश करेंगे अपने आप को तो उन्हें दिखेगा कि कांग्रेस पार्टी की बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों को निगल रही हैं। और ये जो निगल रही हैं उसमें अब निवाला जीतू पटवारी बन गया। मैं फिर अपनी बात पर आता हूं आशुतोष जी, चाहे सरकार कुछ भी कहती रहे, चाहे राज्यपाल के अभिभाषण पर उनने पहले ट्वीट कर दिया हो, ये सब चीजें बहुत राजनीति में गौण होती हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमने देखा है कि उस जमाने में जब काम रोको प्रस्ताव लगाने के लिए, ध्यान आकर्षण लगाने के लिए और विशेषतः काम रोको प्रस्ताव लगाने के लिए लोग चार बजे विधानसभा की लाइन में जाके लगते थे, विधायक अपने आदमी को बैठाते थे ताकि पहला नाम मेरा पुकारा जाए। तो विधानसभा के सदन में पहला नाम किसका पुकारा जाए इसका बड़ा ध्यान रहता है। तो जीतू पटवारी ने वो पहला स्थान प्राप्त करने के लिए राज्यपाल के अभिभाषण के बहिष्कार की बात कही होगी। निश्चित रूप से ना समझिए, निश्चित रूप से जल्दबाजी है, सब ठीक है, लेकिन इसके बाद कांग्रेस को ऐसा जो है आत्मघाती स्टेप नहीं उठाना चाहिए था। ये सिद्ध करता है कि बड़ी जो मछलियां हैं वो छोटी मछलियों को निगलने की कोशिश कर रही हैं। एक बात। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं कि मुझे लगता है कि यदि हाईकमान जब तक कमलनाथ जी को मध्य प्रदेश से नहीं हटाएंगे तब तक मध्य प्रदेश में कांग्रेस के उभरने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि कमलनाथ जी जो 18 में एसिड्स बन करके आए थे वो इन दिनों लाइबिलिटी हो गए हैं। उनके पास समय नहीं है, उनके पास काम करने का तरीका नहीं है, उनके अंदर जो है अहंकार कूट कूट करके भरा हुआ। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो किसी राजनीतिक पार्टी के संचालक की नहीं होती। विनम्र भी होना पड़ता है। आप शिवराज जी को देखिए, वो विनम्र रहते हैं। वो प्रशासनिक रूप से कभी कई बार कठोर होने की कोशिश करते हैं तो आधे से ज़्यादा प्रशासन के लोगों के साथ विनम्रता का व्यवहार करते हैं। पार्टी के कार्यकर्ता उन्हें अपना संरक्षक मानते हैं। ये बात कमलनाथ में दिखाई नहीं देती है, दिग्विजय सिंह में दिखाई देती है। लेकिन मुझे इस बात का बड़ा अचरज हो रहा है कि दिग्विजय सिंह जैसा शुड पॉलिटिशियन यदि आज जीतू पटवारी के साथ छोड़ करके और कमलनाथ के साथ मित्रता दिखाने की कोशिश करता है या सरकार से कुछ दबे हुए काम करवाने के लिए यदि जीतू पटवारी का साथ छोड़ता है, तो मुझे इस बात की बड़ी हैरानी है एक प्रकार से कि राजनीति का जानकार व्यक्ति यदि जो आदमी बाकी सारे मामलों में देश के बड़े नेताओं से भिड़ जाता है, वो ये, क्योंकि कोई पहला अवसर नहीं राज्यपाल के अभिभाषण का बहिष्कार करना। राज्यपाल के अभिभाषण के बीच में टोका टोकी भी पहला अवसर नहीं है। राज्यपाल के अभिभाषण के बीच से निकल के जाना भी पहली घटना नहीं है। इसलिए जीतू पटवारी ने जल्दबाजी की, अचरज का काम नहीं किया। इसलिए जो है, जो मैं, मेरा स्टैंड है, मैं अपनी बात कह रहा हूं कि मुझे कमलनाथ के व्यवहार से आज बहुत चिंता हुई है। मेरे दिमाग में ये आ रही है कि बार बार कि आखिर ऐसा क्या हो गया कांग्रेस पार्टी में। भाई सुपारी तो अर्जुन सिंह जी ने ली थी, उस सुपारी का को क्रियान्वित करने का काम दिग्विजय सिंह कर रहे थे, लेकिन अब कमलनाथ भी उसमें शामिल हो गए होंगे। तो ये कम से कम सोनिया गांधी को, राहुल गांधी को समझना चाहिए कि भैया ये आपके ताऊजी जो हैं, ये क्या ऐसी स्थिति में क्यों पार्टी को लाना चाह रहे हैं।
बिल्कुल। प्रबल जी, एक मूवी आई थी हॉलीवुड की, एवेंजर रिटर्न्स, तो उसमें कहीं ना कहीं इंतजार किया जाता है उस हीरो की वापसी का। इस समय आपको नहीं लगता कि कांग्रेस पार्टी का दूसरा जो युवा धड़ा है वो राहुल गांधी की वापसी का इंतजार कर रहा है और कहीं ना कहीं वहाँ से रोशनदान से ही सही एक छोटी सी रोशनी की किरण वहाँ पर उनको दिखाई देती है कि जिस दिन वो वापसी करेंगे उस दिन ये जो बुजुर्ग नेतृत्व है वो हटा दिया जाएगा मध्य प्रदेश कांग्रेस से, और कहना कि उस वक्त हमारे नंबर सबसे ऊपर हो, हमें बड़ी जिम्मेदारी मिल सके। उसी ऊहापोह में या कहा जाए कि उसी जल्दबाजी में जीतू पटवारी जी ये इस तरह की जो है ट्वीट कर बैठे हैं। और सिर्फ इस लाइन में जीतू पटवारी नहीं, ऐसे कई और युवा कांग्रेसी नेता हैं जो समय समय पर कोशिश तो करते हैं, लेकिन अभी भी उन्हें कहीं ना कहीं भय है कि जिस तरह से इतने तेज तरार जीतू पटवारी जी को उसने सरेआम निपटा दिया गया कि उनका नंबर भी ना आ जाए और उस वक्त जब रोशनदान की पूरी रोशनी आए उस तब तक वो रहे ना रहे। तो आपको लगता है कि इस तरह की स्थिति इस समय कांग्रेस में बनी हुई है, मध्य प्रदेश कांग्रेस में?
आशुतोष जी, संभवतः अगस्त में नए राष्ट्रीय अध्यक्ष की ताजपोशी हो जाएगी और उसके बाद ही वो युवराज जो है वहाँ से अपने जो है प्यादे फिट करेंगे। फिलहाल तो इस बात का इंतज़ार हो रहा है, लेकिन देखिए अभी कुछ दिन पहले ही मध्य प्रदेश महिला कांग्रेस के अध्यक्ष अर्चना जायसवाल को हटाया गया अचानक और उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि मैं कठपुतली नहीं बन पाई, इसलिए शायद मुझे एक महीने के अंदर ही मुझे बेदखल कर दिया गया। तो ये सिलसिला शुरू हो चुका है और संयोग देखिए वो भी इंदौर की हैं और ये भी इंदौर से ताल्लुक़ रखते हैं। तो सब मिला के अब जो है एक प्रकार से युवा और महिलाओं में और खासकर सब जगह जो है वो नई उसका इंतज़ार हो रहा है नए अध्यक्ष का और पुराने के प्रति जो है वो विद्रोह की भावना और शुरू हो चुकी है। यही तेवर बताते हैं।
सुरेश जी, एक एक बहुत महत्वपूर्ण घटनाक्रम, और मैं चूंकि ये सवाल इतना महत्वपूर्ण है कि कांग्रेस से जो छोटे-छोटे जो कार्यकर्ता हैं वो जरूर इसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये विश्लेषण सुरेश जी जो आपको देने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है आप लोगों के लिए। सर, दिग्विजय सिंह जी और कमलनाथ के बीच में क्या केमिस्ट्री है या नहीं है? कभी जब हम देखते हैं कि सड़क पर बैठ के आपस में टकराहट दिखाई देता है, एक संवादहीनता दिखाई देती है, और कभी जैसे कि प्रवाल जी ने बताया कि अर्चना जायसवाल जी को हटा के विभा पटेल जी को जब महिला कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाता है, दिग्विजय सिंह जी खेमे से आती हैं, वो अर्चना जायसवाल जी कमलनाथ जी के खेमे से मानी जाती रही हैं, तो यहाँ एक सामंजस्य दिखाई देता है। जीतू पटवारी जी के खिलाफ जो कमलनाथ जी ने खुलेआम बोला तो उस समय दिग्विजय सिंह जी उनका समर्थन करते हैं। तो कभी आ, कभी हाँ कभी ना, कहीं खुशी कहीं गम, ये क्या है? कि विश्लेषण क्या है? क्या ये जुगलबंदी किस तरह की है ये?
देखिए, दिग्विजय सिंह जी और कमलनाथ जी के बीच में 2003 से अच्छा तालमेल रहा है और मुझे ये लगता है कि दोनों के बीच में काफ़ी कुछ समझ है, एक दूसरे को समझने की समझ है, लेकिन जो पुत्र मोह है वो दोनों का वो कहीं न कहीं टकरा रहा है। कमलनाथ जी चाहते हैं कि उनके बेटे को आगे लीड करने की कोशिश की करने का मौका दिया जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि राहुल गांधी जी और कमलनाथ जी के सुपुत्र में कोई बहुत लंबा अंतर है। राजनीतिक समझ की बात कर रहा हूँ मैं, बाकी व्यावसायिक ज्ञान जो है वो कमलनाथ जी के पुत्र में निश्चित रूप से होगा ही, लेकिन राजनीतिक बहुत कोई जिसको चटकपन कहते हैं वो नहीं है, तो उसके उससे ज़्यादा दिग्विजय सिंह जी के सुपुत्र में है। दिग्विजय सिंह जी के सुपुत्र जो हैं वो मिलनसार भी हैं और राजनीतिक रूप से आगे बढ़ने की संभावना भी मैं तो कम से कम उनमें देखता हूँ। तो ऐसी परिस्थितियों में कहीं न कहीं एक पर्दे के पीछे फाइटिंग जो होती है, जिसके लिए हम गले तो मिल लेंगे लेकिन जेब में हाथ डाल करके कुछ न कुछ जो है उंगली कर देंगे या जो है चुटकी काट लेंगे या कुछ और कर देंगे, ये परिस्थितियां जो हैं ये कहीं न कहीं इन दोनों के बीच में चलती रहती हैं। जहाँ तक आज की संदर्भ में विभा पटेल जी के संदर्भ में और इनके संदर्भ में बात है, तो मेरा ये मानना है कि अर्चना जायसवाल जी जो हैं वो किसकी जो है वो चापलूसी नहीं कर पाई, उन्हें स्पष्ट करना चाहिए। देखो, दो तीन बातें राजनीति में आपके कह देने के, किसकी, क्या दिल्ली वालों की चापलूसी करना थी, क्या कमलनाथ जी की चापलूसी करनी थी, क्या दिग्विजय सिंह की चापलूसी करना थी, आफ्टर ऑल किसकी चापलूसी करना थी, ये आपको स्पष्ट करना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि विभा पटेल जी ठीक है, विभा पटेल जी की स्थिति और कमलनाथ जी की स्थिति, कमलनाथ जी को छिंदवाड़ा के बाहर बहुत कोई लोग नहीं समझते थे, विभा पटेल जी को भोपाल से बाहर बहुत लोग कोई भाव देंगे मुझे नहीं लगता, इनको बहुत मेहनत करना पड़ेगी। और ये राजनीति में जब आप बड़े पद पर चले जाते हो तो बड़े पद पर आपको वो मदद नहीं मिलती जो आप समर्थक के रूप में प्राप्त कर लेते, तो आपको आउटपुट तो देना ही पड़ता बड़े पद पर बैठने के बाद। तो मुझे लग रहा है कि कांग्रेस का जो दौर है वो भगवान पता नहीं क्यों ऐसा करे हुए है कि बहुत कुछ अच्छा दिखाई नहीं देता। और लेकिन ये भी हो सकता है कि दूसरा पक्ष ही गलती कर दे और कांग्रेस को अच्छे दिन आ जाएं, कोई ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि यहाँ भी कम नहीं है ना कि ये पंडित प्रदीप मिश्रा जी जो हैं वो टिकैत की तरह रोएं और भाजपा ही आपस में लड़ मरे, ये पता नहीं कब स्थिति बन जाए, तो इसलिए ऐसा कुछ कह नहीं सकते। लेकिन मैं ये बिल्कुल कह रहा हूँ, कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह जी के बीच में जहाँ टकराहट प्रारंभ होती है, हमको दिखती है, वो शुद्ध व्यवसायिक व्यवस्थाओं के अंतर्गत होती है। दिग्विजय सिंह जी अपने तरीके के काम कराते हैं, कमलनाथ जी अपने व्यवसायिक तरीके के काम कराते हैं। जब मुख्यमंत्री के रूप में शिवराज सिंह चौहान से नेता प्रतिपक्ष की मुलाकात होती है एयरपोर्ट पर, तब उनको ये मालूम नहीं रहता कि दिग्विजय सिंह धरने पर बैठे हैं। ये बड़ी अचरज की बात है, बिल्कुल बैठे रहते हैं, मालूम है, मालूम रहता है। वो जिस तरह से मुख्यमंत्री के साथ दंत निपोरी करते हैं, कम से कम विपक्ष के नेता को सार्वजनिक रूप से इस प्रकार से नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए। आपके व्यवसायिक डीलिंग है तो आप अंदर बैठ के कमरे में कर लीजिए, उसको एयरपोर्ट पर करने की क्या जरूरत है। तो कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि दिग्विजय सिंह जी तब रुष्ट होते हैं जब उनके व्यवसायिक लाभ हानि का उन्हें पता चल जाता है, ये मानना पड़ेगा।
सर मैं छोटे छोटे सवाल आखिरी में एक सवाल आपसे ले रहा हूँ सुरेश सर और एक सवाल प्रवाल जी से ले रहा हूँ। पहले आपसे शुरुआत करूँ सुरेश सर, बहुत छोटा सा सवाल है। पिछले कई दिनों से हमने देखने में आ रहा है कि जो कांग्रेस पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं उन्हें ग्रुप भी बना रखा है, तो वो लगातार जो है कहीं ना कहीं कुछ समय बाद जब उनको पूरी तरह से साइडलाइन कर दिया जाता है तो भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व के पक्ष में उनके बयान आने शुरू हो जाते हैं। हमने गुलाम नबी आज़ाद जी को देखा, उनके भतीजे ने भी बीजेपी को ज्वाइन किया। हमने मनीष तिवारी जी का हालिया बयान देखा, जिन्होंने पार्टी लाइन से अलग हटकर जो यूक्रेन क्राइसिस में कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के पक्ष में बयान दिया। हमने इससे पहले भी कई और वरिष्ठ जो हैं नेताओं के बयान देखे हैं, अश्विनी कुमार के बयान देखे हैं। तो ये तमाम कहीं ना कहीं वो नेता हैं जो कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह जी के समकालीन रहे हैं। तो क्या ये समझा जाए कि अगर मध्य प्रदेश कांग्रेस रहेगी तो दिग्विजय सिंह जी और कमलनाथ जी ही चलाएंगे? अब दूसरा मैं अजम्पशन मैं आपसे समझना चाह रहा हूँ, क्या ये भी संभावना है कि अगर केंद्रीय नेतृत्व तो कोई बड़ा फैसला करता है और युवाओं को आगे करता है, दिग्विजय सिंह जी कमलनाथ जी को दूसरी जिम्मेदारी सौंपता है जो उनको नहीं भाती है, तो क्या वो भी इस तरह की जो परिपाटी चल रही है उस परिपाटी में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में या केंद्रीय नेतृत्व के पक्ष में बयान जारी कर सकते हैं? किस तरह की आपका पॉलिटिकल कैलकुलेशन कह रही है?
देखिए आशुतोष जी, मुझे एक चीज़ बहुत साफ दिखाई दे रही है कि देश में दो राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टियां शेष बची हैं, कांग्रेस और भाजपा। कांग्रेस में संभावनाएं लगभग लगभग खत्म जैसी हो गई हैं। कोई भी नेता ये सोच नहीं सकता कि कांग्रेस में रह करके उसका कोई राजनीतिक भविष्य बनने वाला है। केवल मोदी का विरोध हो जाएगा और जनता विरोध करने लग जाएगी और बिल्ली के भाग से छीका टूटेगा, तब कांग्रेस का संभावना है। पुरुषार्थ से संभावनाएं नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की कई स्थानों पर आलोचना होती है कि वो कांग्रेसियों को भर रही है और ऐसा कर रही है। मैं भी कई बार ये सोचता हूँ कि इतनी भीड़ लेने की क्या ज़रूरत है, क्यों ले रहे हैं। लेकिन जब आप निष्पक्ष जो है विश्लेषण करते हैं तब आपको ये लगेगा कि भाजपा राजनीतिक रूप से संभावनाओं की पार्टी है और जिस तरीके से काम करने के बहुत दायरे चल रहे हैं, वे दायरे, ये वो घटनाएं अन्य जो संभावनाओं से भरे हुए राजनेताओं के लिए वो आकर्षण का केंद्र है। इसलिए भाजपा में लोग जा रहे हैं क्योंकि भाजपा में खेलने के लिए बहुत कुछ है, लंबा समय है। एक दूसरी बात यह है कि जो नेता भाजपा का समर्थन कर रहे हैं वो मुझे नहीं लग रहा कि भाजपा के राष्ट्रवाद का समर्थन कर रहे हैं या इन सब चीज़ों का, वो जो घटनाक्रम है उनका समर्थन कर रहे हैं। जैसे गंगा का जो अभियान चलाया है, ऑपरेशन गंगा, तो उसके अंदर जो है जिस तरीके से लाए गए हैं, मुझे नहीं लगता कि विश्व का आज कोई ऐसा नेता है जो दो देशों के बीच हो रहे युद्ध को रुकवा करके अपने लोगों को लिए आए या उसको भारतीय झंडे को देख करके और युद्ध कर रही सेना सैल्यूट करे।
ऑपरेशन
ऐसी स्थिति मुझे नहीं लगता। आप अमेरिका के झंडे को कोई सैल्यूट नहीं कर रहा, भारत वाले को कर रहा। तो ये जो संभावनाएं आपको ज़्यादा दिख रही हैं। मोदी का जो गुजरात के चीफ मिनिस्टर के रूप में जो करेक्टर था, भूमिका थी, वो भूमिका जो है प्रधानमंत्री के रूप में 360 डिग्री अलग दिखाई देती है। बहुत अलग अलग प्रधानमंत्री मोदी जो है वो बहुत अलग दिखाई देते हैं। इसलिए आप मोदी के प्रति पूर्वाग्रही होकर के कुछ भी बोल दीजिए, लेकिन जब समग्र दृष्टिकोण से आप देखेंगे तो वही शरद पवार और प्रशंसा करने लग जाता है, वही अश्विनी कुमार प्रशंसा करने लग जाता है। तो क्यों करने लग जाते हैं? एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है कि ये बात बिल्कुल सही है कि जिस तरीके से अमरिंदर सिंह को बेइज्जत करके कांग्रेस ने निकाला, जिस तरीके से हरीश रावत का उपयोग करने के बाद उत्तराखंड में हरीश रावत को रद्दी की टोकरी में डाल दिया। मैं आज फिर कह रहा हूं कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह को बहुत इतराने की जरूरत नहीं है। ये राहुल गांधी है, आप उसको कुछ भी कहते रहिए, वो पता नहीं कब किस टोकरी में कहां किसको डाल दे। इसकी आपको कल्पना करके और युवाओं को खत्म करने की मुहिम नहीं चलाना चाहिए। और मैं फिर अपनी बात का मैं समझता हूं कि ये अंतिम सवाल होगा मुझसे आज का, तो इसमें ये हो सकता है कि जीतू पटवारी को जिस तरीके से निपटाने की कोशिश की गई है, ये कौन सा बड़ा बिजनेस करने वाले हैं इसकी आड़ में, मुझे समझ में नहीं आया। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि कमलनाथ जी को आज अपने विधायक का बचाव करना चाहिए था। ये किसी भी नेता प्रतिपक्ष का दायित्व होता है कि अपने विधायक का बचाव करे। वो बाद में अकेले में उसको जो कहना कहे, सार्वजनिक रूप से कहना, मैं तो राजनीतिक समझदार व्यक्ति से ऐसी अपेक्षा नहीं करता हूं।
प्रवाल जी, बजट सत्र की शुरुआत में ही अगर कांग्रेस पार्टी की में इस तरह से फूट खुलकर उजागर हो रही है, आक्रामकता तो खैर अब बिल्कुल इसके सवाल ही नहीं उठता है, या पूरे सत्र में अब क्या आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी कहीं पे भी फ्रंट फुट पे आके घेरने की कोशिश कर पाएगी भारतीय जनता पार्टी को? सवाल इसलिए भी क्योंकि इसमें प्रमुख भूमिका जीतू पटवारी अब तक निभाते आए हैं। इस बड़े आघात या यूँ कहें प्रतिघात के बाद क्या आपको लगता है कि जीतू पटवारी अपने उसी लय और ताल में नजर आएंगे, या फिर आपको लगता है कि नहीं, अब वो पूरे संकुचित होकर, क्योंकि अब उनकी नेतृत्व क्षमता से लेकर उनके बोलने की कला से लेकर उनकी राजनीतिक समझ से लेकर सब पे सवाल निशान यहाँ पर लगा दिए गए हैं।
नहीं, निश्चित रूप से आज उन जिस तरह से उन, उनको नए, जैसे कहा अभी शर्मा जी ने कि जिस तरह से उनको अपने विधायक को प्रोत्साहित करना चाहिए था, युवा विधायक है उसको संरक्षित करना था, बिल्कुल सही शब्द है, उन्होंने उसको कहीं ना कहीं हतोत्साहित किया है।
संरक्षित करना चाहिए था,
तो अब कहते हैं बुझे मन से कोई काम नहीं कर सकता, तो आज कहीं ना कहीं उसका उनका मनोबल टूटा है। लेकिन दूसरी बात यह भी है कि अब वो समझ गए हैं कि मुझे किस तरह चलना है। आपको मालूम होगा कल ही दो दिन पहले ही संसदीय कार्य मंत्री ने पत्र लिखा कमल कि अब नेता प्रतिपक्ष का दायित्व डॉक्टर गोविंद सिंह को सौंप देना चाहिए, क्योंकि आप बहुत अधिक व्यस्त रहते हैं। तो वहाँ पर लड़ाई नेता प्रतिपक्ष की भी अब चल रही है, सज्जन सिंह वर्मा भी तैयार बैठे हैं, एनपी प्रजापति भी हैं, तो वहाँ अभी और उपाध्यक्ष का भी नया शबुआ खुल गया कि उपाध्यक्ष बनाया जाए, तो वहाँ तो अभी संगठन में लड़ाई चल रही है अंदर, तो वो किस तरह से <laughs> सत्ता पक्ष का सामना कर पाएंगे, ये भी एक प्रश्न चिन्ह है।
बिल्कुल, बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। इस प्रोग्राम के जरिए हमने कोशिश की मध्य प्रदेश कांग्रेस में जो खलबली मची हुई है, जिस तरह घटनाक्रम सामने आ रहे हैं, उसको लेकर आपने चर्चा करने की। आप हमारे विचारों से सहमत भी हो सकते हैं और असहमत भी हो सकते हैं, दोनों ही विचारों का स्वागत रहेगा और आप अपने कमेंट्स के जरिए अपने विचारों को ज़रूर जाहिर करें, ऐसी हम यहाँ पे कामना करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आप और कुछ क्या जानना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब तक आपने INDIA FIRST को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर जल्द से जल्द कर लें, क्योंकि यहाँ पर इस तरह की चर्चाएं लगातार जारी रहती हैं। फिलहाल मुझे और मेरे वरिष्ठ सहयोगियों को दीजिए इजाज़त।
नमस्कार।
नमस्कार।